तो आज आप देखेंगे Matter, Matter क्या होता है? Matter अयसी चीज होती है, जो matter हर एक चीज होती है Matter हर एक चीज होती है जो भी अपने चरत पर दिखता है Matter की अपने चलत 가운데 मीनहीं होती है Matter चीजीन सब्सक्राथ मैंटर स्पेस लेता है और matter का मास होता है कोई ऐसी चीज बता जो matter नहीं है air तो space लेती है और उसका mass भी होता है water water का भी same है space लेती है mass होता है happiness matter है नहीं है anger matter है नहीं है बट हम physics के perspective से देखें तो जो भी space और mass लेगी वो matter होती है ठीक है अब physics में बहुत बड़ा confusion होता है generally आपको पता mass और weight के बीच में क्या difference है आपने कई बार सुना होगा ना weight weight और mass mass वो होता है जो सारे चीज़े लीटर मीटर और weight क्या होता है weight सिर्फ kg नहीं mass लीटर नहीं होता है लीटर तो volume होता है तो mass सिर्फ kg होता है weight अलब क्या होता है weight वेट लीटर नहीं इसमें कभी confusion मत होना यह बहुत confusion होता है ठीक है mass मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बता होगा अभी और हम बात में इस पर discuss करेंगे but mass जो होता है ना वो कभी भी बदलता नहीं है ठीक है mass never changes ठीक है and weight changes किस basis पर change होता है weight आप मून में गए तो आपका weight कम हो जाएगा but आपका mass same रहेगा तो अभी बस इतना ध्यान रखो mass कभी change नहीं होता है weight change होता रहता है ठीक है हम बात में जब false पढ़ेंगे तब हम weight देखेंगे तो हम लोग जो हमीशा बोलते ना weight weight actually उसका मतलब होता mass mass ठीक है जब आपको कोई बोलता है कि मैं अपना weight loss कर रहा हूँ तो weight loss नहीं कर रहा हूता है वो अपना mass loss करता है मतलब mass मैं ऐसे बोल रहो कि जैसे आपका mass अभी जो है जब अगर आप suppose dieting करोगे तो आपका mass कम होगा लेकिन इस वत जो आपका mass है वो आप अर्थ में रहो या मून में रहो same रहेगा लेकिन आपका weight change हो जाएगा ठीक है तो जो चीज हम weight बोलते है वो actually mass होती है तो mass क्या होता है वो होता है किसी भी चीज के अंदर जो matter है ठीक है तो इस चीज का हमेशा ध्यान रखना तोई भी जो मेंटल होता है उसका सबसी छोटा तोड़ते जाओ तोड़ते जाओ फिर बहुत च्छोटा हिस्सा होगा molecules उसे हम बोलते हैं molecules ठीक है अब molecules किस चीज़ से बनते हैं अब मॉलिक्यूल के बीच में क्या होता है दो चीजे इंपोर्टेंट होती है अब मैंकर किस चीज से बना है अब जैसे सोचो कि आपका स्टोन एक ठीक है अब स्टोन को चोटा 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 करते गरें तो आपको क्या मिले कहीं पर मॉलिक्यूल मिले तो अब मॉलिक्यूल की दो प्रपरटीज होती है एक तो होता है जो हम बोलते हैं intermolecular space ठीक है intermolecular space और दूसरा होता है intermolecular force ठीक है यह clear हो तो हर matter बनता है molecules का और molecules जो होते हैं एक दूसरे से जुड़े होते हैं और उनके बीच या तो उनके बीच दो चीज़े important होते हैं दो molecule के बीच में space कितना है और दो molecule के बीच में force कितना है अब हम एक और चीज़ पर बात करते हैं वो है matter की state matter कितने state में रहते हैं gas, liquid और gas, liquid solid correct तो अब हर matter किस चीज़ का बना है molecules का Molecule के बीच में क्या है? Intermolecular space and intermolecular force है. Actually, इसको ऐसे करते है. Space and force. ठीक है? Solid, liquid, gas. अब solid में intermolecular space ज्यादा होगी कि काम होगी? काम होगी. ठीक है? Less. Force ज्यादा होगा कि काम होगा? अब वो molecule क्या होता है? एक डूसरे को attract करते हैं. उनके बीचे एक force होती है. वो force ज्यादा होगी कि काम होगी? ज्यादा होगी. ठीक है? Space काम होगी, force ज्यादा होगी. और gas में? gas उल्टा होगा. उल्टा होगा. Space ज्यादा होगी, force काम होगी. और ये जो होगा? दोनों के बीच में होगा करीज़, मिडिल में होगा, ठीक है? तो अब इस से हम क्या चीज़ निकाल सकते हैं? Solid, Liquid, Gas, इनका shape और इनके volume की बात करते हैं Solid का shape कैसा होता है? Problem, same, fixed Fixed रहता है, ठीक है? तो solid का shape हुआ? Fixed, और volume? Volume, volume भी fixed Fixed होता है Liquid का shape? Liquid का shape fixed नहीं होता है Change करता है किस चीज़ पर change होता है? जैसा बढठता है। बट उसका volume? Volume, same रहेगा Volume fixed रहेगा Gas का? Gas का shape fixed नहीं रहता है Change होता है और volume भी fixed नहीं होता है, क्योंकि इसके बीच का intermolecular force बहुत काम होता है और space बहुत ज्यादा होती है, तो उसको जहां भी direction में मिलता है चला जाता है, तो इसलिए जो volume होता है, पूरा भर देता है solid उसके इसमें क्या होता है, क्योंकि वो fixed होता है, तो आप उसको किसी doubler के अंदर रखो, टेबल के उपर रखो, उसका shape और volume fixed रहने वाला है तो आपको matter clear हुआ, space and mass लेते हैं clear हुआ, mass और weight के बीच difference होता है clear हुआ, matter molecules के बनते हैं, molecules के दो चीज़े होती है important, intermolecular force and intermolecular space, matter की तीन state होती है, solid, liquid, gas, और उनके shape और volume उससे साब से decide होता है matter clear हो गया, अब मैं आप से कुछ questions पूछता हूँ, आपको state बतानी है, water की state, water liquid, stone की state, solid, carbon dioxide की, gas, पक्का, आपको पता है CO2 जो है solid form में भी आती है, gas, हाँ, जो चीज़े जब ठंडा करते हैं, हम CO2 का, तो CO2 के packs आते हैं, तो खाली नाम से आपको पता नहीं चलेगा, अगर मैं बोलू कि water, तो हम आप में साब सोचते है liquid water, but actually तेखा जाए तो वो ice भी है, ठीक है, और वो steam भी हो सकती है, तो state जो है, वो change हो सकती है, ठीक ह है, ice की state, solid, solid, curd की state, liquid, पक्का, जब ठंडा करेंगे तब solid, तो state जो है ना, वो state जो है, आपका इन दो प्रपर्टी से, अगर उसका shape और volume fixed है, तो वो solid state में है, and it can go into other state also, ठीक है, clear, friends, क्या आपको समझाया matter, अकर समझाया तो एक solid, एक liquid और एक gas, कमेंट सक्षिन में, कमेंट करना, एक और ऐसी state होती है, जो ना solid होती है, ना liquid होती है, ना gas होती है, क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं, वो state कौन सी होती है, hope you like this video, and if you like the video, then please like, share, subscribe, and we will meet you in the next video with more topics, bye, करते हैं,